एक समय की बात है जब पृथ्वी पर प्राकृतिक सौंदर्य ने हर किसी को मोहित कर दिया था। पेड़ पौधों की हर झलक एक अलग कहानी सुनाती थी। वनों में हरियाली का राज था। पेड़ पौधों की रानी पेड़ों के शाखाओं पर सर्वर्जित बूंदों को गले लगाती थी। वे बारिश के समय अपना समर्थन देती थीं और उनकी कर्णप्रिया भूमि को नई जीवन शैली देती थी। जंगलों में हरी भरी घास की चादर बिछी हुई थी, जो जानवरों को अपने आदर्श आवासों में स्वागत करती थी। जंगलों के मधुर संगीत ने हर रोगी को ठीक कर दिया था। प्राकृतिक जगत ने हमें अनेक चीजें सिखाई हैं। एकांत, सद्गुण और सहयोग की भावना उन्होंने हमें सिखाया है। इस अनूठे संसार में प्राकृतिक संस्कृति का हमारे जीवन में महत्वपूर्ण स्थान है। प्राकृतिक सौंदर्य ने हमें धरती मां के साथ हमारी संबंध बनाए रखने का मार्ग दिखाया है। यह हमारी जिंदगी का हिस्सा है और हमें इसे समझना चाहिए, संरक्षित करना चाहिए और इसका सम्मान करना चाहिए। प्राकृतिक सौंदर्य का संरक्षण करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। हमारे प्राकृतिक संसाधनों का सही तरीके से संरक्षण न करने पर हमारी आने वाली पीढ़ियों को बड़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। प्राकृतिक संसाधनों का अत्यधिक उपयोग, वन्य जीवन की हत्या, वन्य जानवरों के नष्ट होने और जलवायु परिवर्तन जैसी समस्याओं के संपर्क में यह सब संकेत देता है कि हमें अपनी प्राकृतिक संसाधनों का समझना, संरक्षण करना और उन्हें सहेजना बहुत जरूरी है। हमें पेड़ों को अंधाधुंध काटने से बचाना चाहिए, जल संरक्षण के लिए जागरूकता बढ़ानी चाहिए, वन्य जीवन को सहेजने के लिए उनके प्राकृतिक आवासों की रक्षा करनी चाहिए और प्रदूषण को कम करने के लिए संशोधन करना चाहिए। हमें अपने प्राकृतिक संसाधनों के प्रति सजग और सचेत रहना चाहिए, क्योंकि ये हमारी सबसे बड़ी धरोहर हैं, जिन्हें हमें आने वाली पीढ़ियों को भी सुरक्षित रखना है। प्राकृतिक सौंदर्य का संरक्षण करके ही हम एक सुस्थ, समृद्ध और संतुलित जीवन जी सकते हैं।